सो हाय, कैसे हैं आप सभी लोग। हम आज यहाँ पर CPU के voltage पढ़ेंगे और जनरली अक्सर ये देखा जाता है कि हम किसी फ़ोन पे काम कर रहे हैं तो वो या तो पोर्ट बना रहा है या CPU रिवॉल्व कर दिया, Power IC सारे बक और एलडीओ बना रही है, सब कुछ होने के बाद भी वो पोर्ट बना रहा है या या पोर्ट ही नहीं बना रहा है, या वो एक, एक सौ दो सौ की रीडिंग पे आकर स्ट्रक हो रहा है। जो, जो भी आपको प्रॉब्लम जाती है तो हम बस Power IC, Power IC और Power IC सिर्फ इसको चेक करते हैं। हम कभी भी चेक नहीं करते कि CPU को बराबर और प्रॉपर voltage मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए आज मैंने ये वीडियो बनाया है। आपकी नॉलेज आपकी बढ़े और आपको अगर इससे भी बेटर और अब बेसिक से सीखना है तो आप Asia Telecom को पहले वॉच करना फिर ज्वाइन करना। मैं डायरेक्ट नहीं बोलूँगा ज्वाइन करना, वैसे भी हमारे यहाँ एडमिशन इतनी ही आसानी से मिलते नहीं है, पर पहले वॉच करना, फेसबुक में जाके लाइव देखो और अपने आप में जोश भरो, उसके बाद में फिर हमें ज्वाइन करना, कोई नहीं। तो अभी बात करते हैं, यहाँ पर मैंने एक फ़ोन लिया है पोको एस टू का, एक लेटेस्ट CPU पे ही काम करेंगे, ठीक है, पुराने तो नहीं, लेटेस्ट CPU पे काम करेंगे और इस CPU को पढ़ेंगे। तो CPU को पढ़, पढ़ने के लिए हम क्या कर, हम मैं ना CPU के voltage जानने के, के लिए इस वीडियो को बनाया है। तो आप कॉपी पेन लेके बैठ जाओ ताकि आपका नॉलेज, नॉलेज काफ़ी अच्छा हो जाए। और लगे तो लाइक और कमेंट करना, ज़रूरत नहीं है वैसे, पर लगे तो कर देना। कच्चा बादाम से तो बेहतर ही होगा ये वीडियो। <laughs> ठीक है, चलिए। तो CPU को जब भी, भी हम टिक करते हैं तो यहाँ पर CPU आता है। अब CPU आता है पर वो क्या होता है बेसिकली, थोड़ा सा फॉर्मेट समझ लेना। बहुत कुछ समझा सकता हूँ, बहुत सारी चीज, एक एक चीज डिटेल में, बट फिर भी थोड़ा बहुत फॉर्मेट लैंडलाइन समझो। देखो कैसा है कि ये जो नंबर लिखा हुआ है ना, ये पार्ट नंबर है, ये हमारे इस पार्ट का नंबर है। और ये जो नंबर लिखा हुआ है ना, ये हमारे टोटल पार्टों का नंबर है। मतलब क्योंकि एक पार्ट में तो सब कुछ दिया नहीं जा सकता। कहने का मतलब ये है कि वो एक ही पार्ट में तो सब दे नहीं सकता ना कि हर लाइन को ये आपको दे दे। तो इसलिए उसने क्या किया है, अपने अलग-अलग पार्ट बनाए हैं। तो हमको हर पार्ट में इसको चेक करना है। अब ये नंबर अलग-अलग मोड में है, for example U three one double zero alphabetical में भी हो सकता था, तो ऐसा ए हो सकता था, या for example U three one double zero ऐसा भी ए हो सकता था। पर जब भी, भी न्यूमेरिक होता है ना तो डैश हमेशा लगता ही है, क्योंकि न्यूमेरिक नहीं तो फिर वो पूरा नंबर ही काउंट हो जाएगा। तो इस तरह का डैश, तो एक के बाद दो आएगा, फिर तीन आएगा, फिर चार आएगा, पाँच, इस तरह से नंबर्स बढ़ते जाएंगे। तो हर सेक्शन को एक पार्ट में डाला गया है। वैसे ही हमको पावर ढूंढना है, जैसे ये हमारा पावर है ना, वैसे ही हमको पावर ढूंढना है। तो हम क्या करेंगे, CPU को शुरू से पढ़ेंगे, एक से।
तो हम CPU को एक से पढ़ेंगे, तो एक में आप देखें तो ये तो ग्यारह हो गया, ये आ गया बारह, ठीक है, तो ये हमारा एक हो गया। एक में आप देख सकते हैं तो कंट्रोल पार्ट है। कंट्रोल पार्ट हम इसको आगे आप कमेंट करके बताना, मैं वीडियो बनाऊंगा, फिर वीडियो के सारे मत रहो, अपनी दुकान चला रहे हो, पहले ही कह रहा हूँ सीखो, सारे उनको रहने दो जो बेवकूफ़ हैं, आप मत बनो। ये बेवकूफ़ नहीं है जो इंस्टीट्यूट आके सीख रहे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप भी मत बनो, सीखो और क्लास जाना ही पड़ेगा भाई सीखने के लिए, ठीक है। यूट्यूब एक माध्यम है थोड़ा सा सोर्स बढ़ाने का, बट बहुत सारे डाउट क्लियर, इसमें भी बहुत सारे डाउट बनेंगे आपके, वो कहाँ से क्लियर करोगे, फिर दूसरा वीडियो ढूंढोगे, नहीं यार ऐसा मत करो। तो कैसा है यू, ये कंट्रोल पार्ट है। कंट्रोल पार्ट मतलब जिसमें CPU अपने आप को कंट्रोल रखता है Power IC के माध्यम से। तो बहुत सारे सप्लाई हैं इसमें भी हैं, तो इससे बहुत सारी ऐसी सप्लाई हैं जिससे आपका फ़ोन कनेक्ट ही नहीं होगा, मतलब आपका फ़ोन चालू ही नहीं होगा। तो बढ़िया, हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। अब वन में हो जाए तो टू में जाते हैं। टू में आप देखो तो टू में जीपीआईओ है, मतलब जनरल पर्पस इन आउट। इसमें कैसा है, इसमें रहती है रीसेट की line, I to C line, MISO MOSI, camera के सिग्नल, ई एन सिग्नल, ये सारी लाइनें इसमें देती हैं। यूआर्ट सिग्नल, ये देख रहे हो आप, स्पीकर के I to S supply, R F F E data, तो ये सारी लाइनें हैं ना। जीपीआईओ, जीपीआईओ देखो बेसिकली लोगों ने इसको आज तक समझाया ही नहीं है, सिर्फ GPIO general purpose in out बोल के खत्म कर दिया है। ये बेसिकली प्रोग्रामेबल हिस्सा है CPU का, जिसमें CPU क्या करता है, I am sorry आपको दिख नहीं रहा होगा, हाँ, ये एक एक्चुअली प्रोग्रामेबल हिस्सा है CPU का, जिसमें CPU क्या करता है कि ये एक्चुअली प्रोग्रामेबल हिस्सा है। देखो ये थोड़ा सा है ना, इसमें इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ी स्क्रीन जल्दी जल्दी चेंज हो जाती है, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम कुछ नहीं कर सकते, अभी हम वही स्क्रीन पे हमें रहना पड़ेगा, वो चेंज हो सकती है ना, कोई टैब वैब कोई नंबर है वो देखना पड़ेगा, ओबीएस की सेटिंग है। देखो जीपीआईओ क्या है ना, जीपीआईओ एक प्रोग्रामेबल हिस्सा है, मतलब CPU इससे प्रोग्रामिंग की जो कोडिंग होती है ना वो आदान प्रदान करता है अपनी स्लेव आईसियाँ या जो भी जो उसके साथ में काम कर रही हैं आईसियाँ होती हैं, ठीक है। तो ये आप समझ लो, तो ये क्लियर हो गया। तो ये भी हमारा पावर का हिस्सा नहीं है, पावर होता तो यहाँ पे पावर, क्वालकॉम में पावर लिखा होता है, मीडियाटेक में क्या लिखा होता है मैं मीडियाटेक में बात करूंगा। तो यहाँ पे देखो ये एसएससी है, एसएससी क्या होता है, ये भी प्रोटोकॉल है, जैसे I to C, MISO MOSI, R X JTAG, R X T S, data clock, ये सारी सप्लाई है। तो this is also we can call that protocol supply. अभी कैसा है, अभी हम इसको फोर में जाएंगे और क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो ईबीआई लिखा है, मतलब एक्सटर्नल बस इंटरफेस, ये एक रैम की सप्लाई आपको कनेक्ट दिखाती है, ठीक है। CPU का नंबर है S M seven one five zero, बराबर।
अभी कैसा, ये भी हमें अभी जरूरत नहीं है, 5 नंबर पे जाएंगे, पर इस रैम की वजह से आपका Auto Port बनता है भाई। तो यहाँ पर ये भी आपका ई बी आई है, तो 5 ही था क्या ये, तो 6 में जाएंगे, 2 1 होगा। ये मिपी, मिपी मतलब मोबाइल इंडस्ट्री प्रोसेसर इंटरफेस। ये सी एस आई का मतलब होता है आपका कैमरा सीरियल इंटरफेस, और डी एस आई का मतलब होता है आपका डिस्प्ले सीरियल इंटरफेस। तो ये सप्लाइयाँ कैमरे और आपके डिस्प्ले के सीरियल इंटरफेस के कनेक्शन की सप्लाई होती है, वही जो मिपी की सप्लाई होती है उसके लिए, ठीक है। तो ये भी, इस पे भी हमें बात नहीं करना है फिलहाल, हम बात करेंगे आगे। और ये है डब्ल्यू लिंक, क्यू लिंक, मतलब ये आपके वाईफाई के लिए उन्होंने एक डेडिकेट ही सप्लाई पूरा दे दिया है, तो ये पूरा वाईफाई को जाएगा। साथ में ये क्यू लिंक का आपको डाटा दिखाई दे रहा है, आरएफ का डाटा है। तो जितने भी रेडियो फ्रिक्वेंसी की, अ, सप्लाइयाँ हैं वो उन्होंने यहाँ पे डाली हुई हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये एस डी आर की आपकी क्यू लिंक की डाटा सप्लाई है और इधर वाईफाई की है। अब इसके बाद में हम बात करेंगे 8वें नंबर पे क्या है। 8वें नंबर पे आप नोटिस करो पावर वन, यही हमें चेक करना है। एक बार हम पूरी पढ़ लेते हैं। एक बार 9वें नंबर पे क्या है, 9वें नंबर पे पावर 2, वेरी गुड। और 10वें नंबर पे क्या है, 10वें नंबर पे भी आप नोटिस करो तो आपकी पावर 3 है। तो बिल्कुल एग्जैक्टली मैंने यहाँ देखिए बिल्कुल एक पीपीटी बनाया है, लेट मी शो यू। तो ये SM7150 है, ये cpu voltage है, जिसमें हमने सारे पावर्स यहाँ पर रखे हुए हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। आई होप आई गेस आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब जो भी बेचारे टीचर हैं उनको देखकर पढ़ाओ <laughs> ठीक है, चलो चलेगा। तो अभी कैसा है, अभी कैसा है नोटिस करो कि मेरे को ना पावर के अलावा और क्या है, चलो वो भी देख लेते हैं ना। 11 पे जाते हैं, जीएनडी है। 12 पे जाते हैं, ओके, 12 पे भी जीएनडी है। 13 पे जाते हैं, 13 पे कुछ नहीं है शायद। चलो डन, मतलब हमें 8 9 10 पढ़ना है। तो पहले 8 नंबर पे जाते हैं। तो 8 नंबर पे आप नोटिस करो क्या है आपको। देखो यार 8 नंबर पे जो पहली सप्लाई है वो आपकी बक की सप्लाई है, मॉडेम की सप्लाई है। ये आपके सिम और बेसबैंड को एक्टिवेट करती है। तो ये आना ना आना, फोन ऑन होने के लिए इसको जरूरी नहीं है, बट ये समझ लो कि एक चीज मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। जहां पर भी है ना ये वीआरईजी का मतलब voltage रेगुलेटर होता है, जहां पे भी एस शब्द हो, क्या शब्द हो, एस, तो S equal buck supply, Qualcomm के अंदर बात करेंगे। और अगर एल हो तो वो हम ना एल डी हो, क्योंकि दो ही चीज है यार, पीएम के अंदर कुछ भी नहीं है तीसरा।
बहुत कॉम्प्लिकेट बनाते हैं टीचर्स, मैंने देखा है इंडिया में। वो चीज़ों को कॉम्प्लिकेट बनाएंगे और डाटा शीट को इस तरह से पढ़ाएंगे कि मतलब क्या स्टूडेंट को, मतलब तुम मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री खुलवा रहे हो, क्या कर रहे हो, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। तो उनको समझ में ही नहीं आएगा कि उतनी चीज़ें, क्योंकि उसमें से दस में से दो समझ रहा है, बाकी क्या है। तो इसलिए ऐसा नहीं है, उनको भी टीचर बनाना है, पर समझाने का तरीका आपका बिल्कुल सरल तरीका होना चाहिए जिससे लोगों को समझ में आए। तो अभी कैसा है, इसको मिलने वाले पॉइंट सेवन, ये बक की सप्लाई है, ये हमें जो इतना इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है। अगर हम ऑन होने की बात करें तो V D D M S is एक important line for us. This also, this also is buck supply. So S three यहाँ पे लिखा हुआ है और अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो पहले क्या होगा, पहले इसके बक कैपेसिटर्स मिलेंगे, ये सारे इसके बक कैपेसिटर्स है। देखिए जो झुंड लगा होता है ना, और उसके साथ में फिर ये देखो यहाँ से निकल रहा है, ये इसकी कॉयल है, ये ये मेन पीएम की ये सबसे आखिरी वाली कॉयल है जहाँ से इसको ये सप्लाई मिल रही है, पॉइंट एट की सप्लाई है। इसके साथ इसका ग्राउंड लगा हुआ है इस तरह से। तो I guess बक की सप्लाई के नॉलेज तो आपको खूब होगा, नहीं तो बताएगा। ये देखो ये एक एलडीओ का काम भी कर रही है, तो आपको समझना है, ये लाइनों को घुमाते रहो पता चल जाएगा। ये बक की सप्लाई आपका एलडीओ नाइन बना रही है, तो एलडीओ नाइन यहाँ पर एल नाइन बन रहा है यहाँ पर, समझ रहे हैं आप। जैसे वन एटी एट पकड़ लेते हैं तो इसमें मिलने वाली सप्लाई वीडीडीआई, मतलब ये क्या है वीडीडीआई, एलपी, एलपी मतलब क्या होती है, लो पावर होती है, फोर एक्स मतलब आपकी रैम हो गई। मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। तो बेसिकली ये आपके रैम की सप्लाई है, वीडीडी वन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। खैर तो और बट इसमें W W W C S S C S बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। सी एस एस ये वापस घूम के आपके CPU के अंदर जाएगी। एस एस सी देखो ये सारी सप्लाई ना CPU को मिलने वाली है, ये CPU को, ये CPU को मिलेगी, ये CPU को मिलेगी, एल पी आई मैक्स, ये सारी CPU के लिए है भाई, ये बनना जरूरी है। आप समझो एलडीओ नहीं बनेंगे, CPU को पूरे voltage मिलना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ पावर के अंदर के सारे एलडीओ चेक करो, पर लोग चेक नहीं करते, क्या कर सकते हैं। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम फिलहाल वीडीडीएमएक्स के बाद में हम बात करें तो यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है, नीचे कोई voltage नहीं है। अब इसके बाद मेरे को क्यू एफ पी, अब लोग वीडीडी, वीडीडी तो आपके voltage हो गए, चलो ठीक है। अभी कैसा है, अगर इस पर ए लिखा होता तो ये एनालॉग voltage होते, डी लिखा होता डिजिटल होते, वीडीडी क्यू एफ पी। अब मेरी बात समझना, आगे देखो क्या लिखा हुआ है, खुद समझो ना यार, क्या कोडिंग, रोम।
H D, U M I, मतलब इससे हमें ये पता चलता है ये हमारे स्टोरेज के लिए रिलेटेड कुछ voltage है, ये हमारे एच डी कार्ड जो कि CPU का एच डी कार्ड भी होता है उसके लिए है, ये हमारे सिम के लिए। तो ये बेसिकली कुछ ना कुछ रिलेटेड voltage है जो कि पहले CPU को खुद मिल रहा है, तो एज ए इनपुट भी बोल सकते हैं ना आप इनको। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर कितना voltage मिल रहा है, तो इसको voltage मिल रहा है 1.8। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, एल, मतलब ये आपके एलडीओ से मिल रहा है। यहाँ पे भी देखो, अब नोटिस करना, नोटिस करने वाली बात ये है कि यहाँ पर एल नहीं लिखा है, तो इसका मतलब ये कहाँ से मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूं जो ये volt V R E F का होता है, इसका मतलब होता है voltage रेफरेंस। ये बेसिकली आपके मेन पावर बनाती है, ये वाला आपका एलडीओ से बनता है। सो आप ये समझिए कि ये हमारा voltage इसको मिलना जरूरी है। तो ये बेसिकली बट इतना इंपॉर्टेंट voltage नहीं है कि जिससे फोन ही हमारा रुक जाएगा। तो ये भी समझना है V D D Q, Q P, जो क्यू एफ पी रोम होता है, ये आपका इंपॉर्टेंट लाइन है। अब इसके बाद में बात करेंगे, ये हमारे L D O eleven A और वन पॉइंट एट voltage की लाइन से मिल रहे हैं। देखो अगर मैं आपसे एक, आपको एक बहुत अच्छी सी चीज़ बताता हूँ, अगर आप पूरा वीडियो देख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। तो इसलिए बोलते हैं ना पूरा वीडियो देखना, क्योंकि कुछ भी एक ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ आपसे छूट जाएगी। अगर मान लो खुदा ना खास्ता ये voltage ना आए तो हम क्या कर सकते हैं, तो हम ये कर सकते हैं कि हम कहीं किसी और लाइन, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल इसी कैपेसिटर पे 1.8 बन रहा है ना, तो हम यहीं से उठा के यहाँ पे क्या मार सकते हैं, जंपर बाईपास करो। यार ये कोई ना पूछ रहा है, ये इसको थोड़ी ना पता है कौन चाहिए, इसको voltage चाहिए, बट इसकी है ना जरूरत पूरी करो, रिक्वायरमेंट। और ये देखो कि इसको voltage कब से कब मिल रहा है, तो उसके लिए एक ऑन फोन पे पहले टेस्टिंग कर लो एस एम सी पी यू के साथ, क्या दिक्कत है, वन टाइम ही करना है यार। ये देखो एल पी आई एम एक्स, ये हमने देखा ही था, एल डी ओ के voltage है, ये मिलना चाहिए पॉइंट नाइन, ठीक है। तो ये सारे हमारे CPU के voltage हैं। सो आप सभी लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, मैं यही चाहूंगा कि आप एस एम सी पी यू ये जो भी है S M seven one five zero C P U के साथ में प्रैक्टिकल करो और इसमें ये voltage देखो, ये voltage देखकर कमेंट पे बताओ, नहीं बताना चाहते तो मत बताओ या जो भी तुम्हारी मर्जी, पर आप जान लो कि ये कब आते हैं कब नहीं आते, चार्जर लगाने पे कौन-कौन से बनते हैं। देखो बहुत सारी चीजें तो मैं भी हाइड रखूंगा ना भाई, क्लास में बताऊंगा, बट ये चीजें आपको को ये भी कोई नहीं बताने वाला, और ये तो आप खुद को मेहनत करनी पड़ेगी, बराबर। अब देखो ये है ए पी सी वन, तो ये हमारे ए बी, ये A P C one, A P C zero, अब इसमें से कौन से बनते हैं तो ये आपको समझना है। तो मैं आपको चलो यहाँ पे थोड़ा हिंट दूंगा। तो यहाँ पर जो ए पी सी जीरो होता है ना, ये हमेशा बनता है, तो ये हमेशा आपका बनेगा। और जो ए पी सी वन होता है ना, ये आपका नहीं बनेगा, ये आपका वाइब्रेशन मोड पे, मतलब जब फोन वाइब्रेट होगा ना, मतलब उसके बाद बनेगा। तो आप ये समझना कि ये voltage इंपॉर्टेंट है, ये नहीं। और एस लिखा है डेट मीन ये बक की सप्लाई है, बराबर। तो ये हमारा पहला पार्ट तो खत्म हो गया सर। अब हम बात करते हैं दूसरा पार्ट की। तो नौवे में चलते हैं। नौवा बड़ा पार्ट है, नौवा बड़ा पार्ट नहीं है, बट समझो कि थोड़े voltage ज्यादा है। जैसे इसमें सी एस कोड की सप्लाई है, ये भी आपका बनना चाहिए, नहीं तो आपका फोन लो बूटिंग पे चला जाएगा। जैसे 0.8 से 0.5 के बीच में फ्लक्चुएट करेगा, या तो स्टक भी हो सकता है, बट स्टक नहीं होगा, वापस जीरो आ जाएगा। ये ग्राफिक्स का है, जी एफ एक्स है, वी डी डी, ये भी आपका बेसिकली एस लिखा हुआ है ना, मतलब ये क्या है, ये आपका बक voltage है, बराबर, ये आपका बक voltage है। अब यहाँ पे ए क्या लिखा हुआ है ना, ये मुझे कमेंट करके बताओ किस किस को पता है। यहाँ पे ए क्यों लिखा है, नहीं पता तो मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा पक्का। अब देखो यही होता है, आधा अधूरा <laughs> पर कमेंट करके बताओ ये ए क्यों लिखा है। चलो अब देखो यहाँ पर ये V D D P O P one, तो पी ओ से लेकर ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज ध्यान देना। यहाँ पर क्या है, पी ओ, जैसे ये देखो P O, P one, P two, P three, ऐसा पी करके पी टेन और पता नहीं कितने हैं, तो नोटिस करते हैं तो ये कितने हैं भैया, ये पी टेन इलेवन तक है। तो इसमें से कौन सी सप्लाई इंपॉर्टेंट है तो ये समझ लो। सो V D D P O जैसे यहाँ पर सप्लाई बन रही है, तो ये वी आर ई जी, ये V I out one point eight voltage, ये आउट दे रही है, V D D P one one point three, V D D P two. Notice करो, चलो मैं हाईलाइट भी करता हूँ तो आपको समझ में नहीं आएगा मैं कौन सी पढ़ रहा हूँ। ये वाली सप्लाई पढ़ रहा हूँ फिलहाल। फिर V D D P one के लिए आप देखो तो ये वाली सप्लाई है, वी डी डी इसके लिए ये वाली सप्लाई दी हुई है। V D D P one के लिए आप देखो तो ये वाली सप्लाई दी हुई है one point three S one C, ये भी आपका बक voltage है, तो ये बनना चाहिए भाई, बक voltage है, वन पॉइंट वन voltage है। अब V D D P one है। अब मैं आपको बताऊंगा ना, मैं थोड़ा सा हाइड रख रहा हूँ इस चीज़ को, बट थोड़ा सा आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये, ये बेसिकली बहुत ज़रूरी voltage है, बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये देखो यहाँ पे एल लिखा है, दैट मीन ये एल, एल डी ओ के voltage है, चलेगा। तो ये voltage आपको नोटिस करना पड़ेगा कि ये कैपेसिटर में आपने ये कैपेसिटर कहाँ लगे, देखो बक के साथ लगे हैं, ठीक है। ये एलडीओ के कैपेसिटर भी देखो यहाँ पर, तो ये सारे बक के साथ लगे हैं। ये देखो ये कहाँ लगे हैं, पावर के साथ लगे हैं। तो अभी कैसा है, आपको ये समझना है कि इस कैपेसिटर पे आपको कितना voltage मिलना चाहिए किसी एक और पे 1.3 voltage, ठीक है। तो CPU के voltage तो इसी तरीके से पढ़ना है आपको। अब ये voltage देखो V D D five, V D D six, ये सारे 1.8, ये इलेवन ए इंपॉर्टेंट voltage है। तो ये सारी आपको voltage यहाँ पे चेक करने हैं। सिंगल सिंगल पैड है। अब इसमें से कुछ voltage एट द टाइम आप जो कहते हैं ना कि हम ऑन करने टाइम पे रिक्वायरमेंट होती है नहीं होती है, तो ये आपको समझना है। इसको आप टेस्ट करो और आपको खुद पता चलेगा कि कैसा है।
जैसे मीडियाटेक में क्या होता है, एक कहीं जो हमारे वी यू एस बी की voltage है, हमने उसको क्या कर दिया, यूवी ग्लू लगा दिया, फिर भी फ़ोन ऑन हो जाता है। तो रीज़न कुछ ऐसा ही हो जाता है, हमारे कहीं ना कहीं फ़ोन कुछ ना कुछ पैड के कारण फ़ोन ऑन हो जाता है, पर कुछ सेक्शन बंद हो जाते हैं। तो ये किस सेक्शन का voltage है ये आपको खुद पता चल जाएगा जब आप फ़ोन चलाओगे तो। अब V D D S S C C S ये कोर के voltage है, तो ये दोनों ही आपके एल डी ओ के ये बनने चाहिए। ये CPU की रिक्वायरमेंट है। अब हमने CPU पावर वन पढ़ा, CPU पावर टू पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे CPU power three. CPU power three में आप नोटिस करो तो पहला देखो V D D A P L L मतलब पावर लूप लॉक होता है, और यहाँ पर आप देखें ई बी आई है, रैम का एक voltage है, ए पी सी, और ये भी आपके C S one point eight voltage है, तो ये voltage भी आपका बनना चाहिए। तो ये voltage आपका बनना चाहिए पॉइंट एट, ये भी एल डी ओ का है, ये वन पॉइंट एट है, ये ई बी आई है, ये भी आपके बेसिकली बक की सप्लाई है, तो पॉइंट एट voltage है जो आपके CPU को दी जा रही है, ठीक है। ये वी डी डी ए, ये भी आपके एक रैम की सप्लाई है CPU के बेसिकली, तो ये भी वन पॉइंट थ्री है जो कि एल डी ओ के थ्रू आ रही है ये, तो ये भी आपको बनना चाहिए। तो ये CPU के कुछ खास voltage होते हैं जो हम नज़रअंदाज कर देते हैं और हम फिर फ़ोन को ऑन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हम पर्टिकुलर voltage पे काम नहीं कर रहे हैं ना। अब V D D A C S I, अब देखो इसमें एक चीज़ समझने की है, ये सी एस आई कैमरा के लिए है और डी एस आई आपके डिस्प्ले के लिए है। सो भी कैसा है, कभी अगर आपका डिस्प्ले कैमरा नहीं चल रहा है या CPU रिवॉल्व करना पड़ जाता है, या फिर डिस्प्ले नहीं चल रहा है या ग्राफिक्स नहीं आ रहा, CPU रिवॉल्व करने से बन जाता है। तो ये रीज़न इन voltage की वजह से भी होती है। तो दिमाग में रखना, ये voltage भी आप डायरेक्ट भी देख सकते हो, रिवॉल्व करने की भी जरूरत नहीं होती, पर रिवॉल्व करने से आ जाते तो कोई नहीं है, डायरेक्ट देंगे तो बाईपास करने से तो अच्छा ही है कि पहले रिवॉल्व कर लें, नहीं आते तो फिर इस लाइन को एक्टिव करेंगे, क्योंकि एल फोर बनने, एल फोर कैसे बनेगा तो ये भी हमें समझना है। तो देखो एल फोर का सीन कैसा है, एल फोर देखो कितने सारी जगह पे जा रहा है, हाँ ये देखो, तो एल फोर देखो, ये आप नोटिस करो ये पी एच वाई यहाँ पे पॉइंट एट एट voltage लिखा हुआ है एल फोर, ठीक है। और एल फोर कौन बना रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर सब लिखा होता है कि एल फोर कौन बना रहा है, एल फाइव कौन बना रहा है। जहां पर भी आपको एल फोर दिखाई देना तो वो आपको एल फोर बना रहे हैं इस तरीके से। ये देखिए एल फोर दिखाई दे रहा है ये आपको, तो ये आपका ये वन एटी और ये आपका बना रहा है, ये बक बना रहा है, मतलब जब तक ये बक नहीं बनेगा ना तब तक एल फोर नहीं बनेगा, तो ये दिमाग में रखना, ये बक वन पॉइंट वन। और जरूरी नहीं है, हो सकता है कि एल फोर के पैड लाइन आपका मिस हो गया हो, पैड घिस गया हो, या किसी तरह का रस्ट या जंग लगी हो, या फिर समझ लो कि आ, अंदर से लाइन ही कट गई हो, है ना। तो ये चीज होती है।
अब पावर थ्री की बात कर रहे हैं तो भैया सी एस आई हो गया, डी एस आई हो गया, ये भी D S I power loop block, ये तो कनेक्टेड है। Q R E F S, तो ये आप देखें यहाँ पर ये इसके साथ कनेक्टेड है और ये जो दो voltage हैं, ये वाला voltage मेन पावर से बनेगा, ठीक है, 1.2 voltage है, और ये वाला आपका एल डी ओ voltage से बनेगा। तो ये voltage की, ये CPU की हमारी रिक्वायरमेंट है। अब कुछ हम इस, इस जगह आ जाते हैं तो क्यू लिंक भी हमारा एक तरह का जो फ्रिक्वेंसी डाटा होता है, तो ये आपको समझना है। ये voltage आपको फिलहाल यहाँ पर जैसे अब ऑन होने के लिए चाहिए कि नहीं चाहिए, तो, तो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे पॉइंट एट एल फोर, देखो यहाँ पे भी वो एल फोर ही बन रहा है, तो जो एल फोर वहाँ बन रहा है वो एल फोर यहाँ भी आ रहा है। तो इसके बाद में अगर हम बात करेंगे क्यू लिंक एल बी और ये सारी लाइनें तो कनेक्टेड है। फिर ये यू एफ एस का इसका voltage बन रहा है 1.2, तो ये जो बन रहा है ये हमारे एक एल डी ओ से बन रहा है और ये एल डी ओ हमारी पावर बना रही है, पर कौन सी पावर बना रही है ये मुझे आप कमेंट करके बताइए। तो यू एफ एस का ये voltage इसको मिलना जरूरी है। तो कुछ इस वजह से भी आपके पोर्ट बन सकते हैं, Auto Port बन सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद अगर हम आगे जाएं तो अब ये जो वो, वोल्ट, जो voltage है काफ़ी इंपॉर्टेंट voltage है। इससे हालांकि CPU ऑन तो हो जाएगा, बट मसला ये है कि आपका ये जैसे ये वाला USB high speed USB 1.8, high speed high speed USB 3 point, अगर ये दो voltage मिस होते हैं ना तो आपका पोर्ट नहीं बनेगा। तो ये समझ लेना कि कई दफ़ा क्या होता है ना, CPU port नहीं बनाता है ना, तो ये voltage भी मिस हो सकते हैं जो कि एलडीओ नहीं बना है। तो ये दोनों ही आपके लोअर एल दोनों ही आपके एलडीओ से आ रहे हैं, मेन पावर एलडीओ से यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आप देखो तो एडीसी वही एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, यहाँ पे सप्लाई जो voltage है वीडीडी डब्ल्यू एस एस की, डब्ल्यू सी एस एस की, तो ये 1.3 voltage है, ये भी मिलना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर एस थ्री एक बक सप्लाई मिल रही है, पावर लूप ब्लॉक, तो ये भी मिलना चाहिए। ई बी आई सप्लाई मिल रही है, मतलब ये आपके रैम की जो वी डी डी आई ओ जो CPU के लिए है, और ये भी आपको मिल रहा है। और ये बक voltage बक सप्लाई से मिल रहा है जो कि है एस वन पॉइंट जीरो सिक्स। अब जैसे इसको मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ, ये बक से मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो नोटिस करो, ये देखो वी एस वन और यहाँ पे जो पावर लगी है वो P M seven one five zero, ये सारी स्विचिंग की सप्लाई है, इसको एस एम पी एस सप्लाई कहते हैं, स्विच मोड पावर सप्लाई, जिसमें ये कॉइल लगा हुआ है। Voltage रेगुलेटर यहाँ पर S one A point zero six यहाँ पे voltage बना रहा है, जिसमें हम यहाँ पे ये देखो ये रैम को भी जा रहा है वी डी डी क्यू, और यही लाइन होकर CPU को भी जा रही है। अभी कैसा हो सकता है CPU ड्राई हो तुम्हारा, लगाना हो तो ये पैड अगर नहीं लगा होगा तो भी आपका सेट ना Auto Port बना लेगा। वी डी डी क्यू वन पर आपको बेसिकली पॉइंट सिक्स यहाँ पे voltage है, क्योंकि यहाँ पर जो रैम लगी हुई है वो आपके लेटेस्ट रैम है, जैसे 254 की वर्जन की यहाँ पर रैम लगी हुई है। अगर ये 221 होता ना तो यहाँ पर 1.8 voltage मिलता, जो कि ऑलरेडी कनेक्टेड होता आपका वी सी सी क्यू से।
चलो, तो I guess कि आपको ये वीडियो थोड़ा बहुत समझ में आया हो। मैंने यहाँ पे पावर समझाने की कोशिश की है और मैं यही कहना चाहता हूँ कि देखो जितना भी है आपको सीखना पड़ेगा। जो स्टूडेंट आ रहे हैं ना सीखने के लिए, वो बेवकूफ़ नहीं है कि वो आ रहे हैं और सीख के जा रहे हैं और आप यूट्यूब से देख रहे हो, समझना। बट आप क्या करते हो ना, आप लोगों की एक चीज़ मैं आपको बताना, आप लोग है ना हर चीज़ में है ना आपको डिस्काउंट या फिर कम फीस। अब आपको कम फीस में भी पढ़ना है, अच्छा ज्ञान भी चाहिए, तो आप कैसे, आप, आप खुद देख लो ना, आप रोड पे जो कपड़े बिकते हैं उनकी क्या ही रहता है, आप खुद नहीं पहन पाओगे उनको दो दिन के बाद, एक धुलाई का खत्म, या एक ही धुलाई में भी नहीं पहन पाओगे। हाँ, मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत ही अगर मिडिल क्लास फैमिली के हो ये सारी चीजें, तो फिर आप टूल कैसे लाओगे। दूसरी बात, मैं बिल्कुल कभी नहीं कहता कि कर्जे से पैसे से पढ़ाई पढ़ो। कर्जे से पैसों से ये पढ़ाई नहीं पढ़ी जाती है मेरे भाई, कर्जों से पैसों से पढ़ाई पढ़ी जाती है जैसे स्कूल में बच्चों को पढ़ानी है, क्योंकि उनको तो पढ़ाना है। इसमें कैसा है ना, इस पढ़ाई के बाद में आउटपुट सडनली नहीं मिलता, यहाँ प्रैक्टिस करनी पड़ती है तभी आउटपुट मिलता है। और यहाँ आपके टूल का पैसा आपके लिए जरूरी है। अब कर्जे से पैसे से टूल भी लाओगे तो कर्जा भरता नहीं जाएगा, हाँ, और तुमने मेहनत नहीं की, कर्जे का टेंशन, तो दुनिया भर का टेंशन, तो इस तरह से मत काम करना, मैं यही कहना चाहूंगा। तो कर्जा का और कर्जे का पैसा वो नहीं होता है। देखो कर्जे का पैसे का मतलब ये नहीं है कि तुमने अपने नाना नानी या दादा दादी से लिया, घर से लिया गया पैसा कर्जा नहीं होता है। हाँ ठीक है, वो उधार है, बट आपको मैं क्लियर कट बता दूं कि भैया दिमाग में एक बात रखना, कर्जा मतलब जो आप, जो आप इंटरेस्ट में लेते हो, जैसे आपने ईएमआई से ले लिया, तो किसी भी इंस्टिट्यूट को ईएमआई से पैसा मत देना, भले ही पढ़ना मत, जब तक पैसे ना आ जाए तब तक मत पढ़ना, कोई भी मतलब नहीं है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? कोई भी मतलब नहीं है, तो कोई मतलब नहीं होगा अगर आप इसको करोगे तो। मैं जहां तक ये समझता हूं, मैं अपने एज अ इंस्टीट्यूट में कभी भी किसी को भी एडमिशन नहीं देता जो कर्जे की पढ़ाई से आता है, ठीक है, क्योंकि मैं जानता हूं कि उसको जाकर दो महीने तीन महीने तो प्रैक्टिस करनी है और उसका आउटपुट निकलेगा। मैं तो उसको टीचर बनाऊंगा तो उसको कितने पैसे, हमारे पढ़ाए हुए बच्चे कितने पैसे कमा रहे हैं, आप, आप तो सोच ही नहीं सकते। आप समझ रहे हैं? ये लो भैया डाटा, ये सीट मैंने निकाली है। हमारे पढ़ाए हुए बच्चे कितना पैसा कमा रहे हैं आप सोच भी नहीं सकते। मैं तो नाम नहीं लेना चाहता ना, और कभी लूंगा भी नहीं।
क्योंकि उनकी भी किस्मत है, वो भी कमा रहे, मेहनत कर रहे हैं। दिल्ली हो गए, गुजरात हो गए, या कितनी ऐसी जगह पे है वेस्ट बंगाल में, जहाँ हमारे पढ़े हुए बच्चे इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, बड़े-बड़े नाम हैं, बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं और सब कुछ है, बट ठीक है। और भगवान उनको बहुत आगे बढ़ाए, मैं ये कहना चाहूँगा। बट आपको भी समझना है, हमने सपोर्ट किया है, हम सपोर्ट सपोर्ट सपो सबको सपोर्ट करते हैं। हमारा ये नहीं है कि तुम्हारा कस्टमर आया तो तुमने कॉल कर लिया हमसे, हमने सोल्यूशन डाल दिया और तुम्हारा फ़ोन बन गया। तो ये सोच छोटी सोच है, ये आपको सिर्फ एक कस्टमर, एक टेक्नीशियन ही बना के रहेगी। आपको फ़ोन भी बनाने हैं। देखो ये टीचर कैसे टीचर बने, ये भी तो फ़ोन बना रहे हैं ना, ये आपको कहाँ से नॉलेज दे रहे हैं? इनका थोड़ी ना विधाता इनको कहीं सुबह उठ के अपना दिमाग से नॉलेज आ जाता है, ये भी बनाते हैं ना। तो ये जो मेहनत करते हैं, आप भी वो मेहनत करेंगे तो आप भी बन सकते हैं, कुछ अलग नहीं है। बस आपको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, बस मैं ये मानता हूँ। और आप देख लेना जैसे भी है। और इसके अलावा आप मेरे फेसबुक में जाइए, फेसबुक में जाकर आप हमें सर्च कीजिए Asia Telecom. मैं आपको बता देता हूँ आपको कहाँ सर्च क्या करना है। तो फेसबुक में जाओ, फेसबुक में Asia Telecom में जाओ, और जो नहीं जानता है भाई, इसलिए मैं कह रहा हूँ लाइव वीडियो देखो भाई, 5 लाख के ऊपर फॉलोअर्स है, कोई मजाक नहीं है। लाइव वीडियो देखो यहाँ पर। और अभी हमने हमारा बहुत प्यारा बैच निकाला है, ये हमारे 28 अक्टूबर का बैच है, दिवाली बैच था हमारा, और बहुत मज़ा आया इनको पढ़ाने में। इस बैच का इस बैच का पूरा क्लासेस डली है डे वन से लेके डे आखिरी तक, और लाइव डली है, तो इनको वॉच करो, जाओ स्क्रॉल करो, ठीक है। और अगर किसी भाई को एंड्रॉयड पढ़ रहे हैं और अगर आईफोन करना चाहते हैं तो उनके लिए भी मैंने एक कोर्स बनाया है, इसलिए मैं आपको पहले बता दूं, ये मेरा आईफोन का कोर्स है। ये बहुत ही गजब का कोर्स है, आप बिलीव नहीं कर सकते कि इसमें मैंने आपको क्या दिया है क्या नहीं दिया है, जिसमें आईफोन 6, 7, एक्स, 11 प्रो तक आपको दिया है। मैं ये नहीं कहूँगा 14, 15 और 16, 17 की बात करूंगा, जिनकी 13 के ऊपर अभी स्कीमेटिक और सर्किट भी नहीं है, तो उनकी भी मैं उन सब की फाल ये बात नहीं करता जिनका है अभी आप, क्योंकि आप तो अभी बेसिक में हो, आपको पहले बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स सीखना है, आपको पहले सर्किट सीखना है, आईफोन 6 का टिग्रिस सीखो, फिर आईफोन 7 के टिग्रिस में जाना, फिर आईफोन 8 में जाना, फिर एक्स में जाना, फिर 11, तब जाके मजा आएगा 12 में समझने का। तो ये आज की जो युवा पीढ़ी है ना, सीधे 12 में घुस रही है ना, वो सब तो मैं क्या बोलूँ आपको, है ना, ऐसे में तो कभी जिंदगी में टेक्नीशियन या टीचर नहीं बन पाओगे। तो ये कोर्स आपके लिए है। इसमें क्या है, जो फीस है बहुत कम है, ये 9,999 नहीं है, मैं आपको बता दूं। ये फीस एक्चुअल में जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना, ये अप्लाई कोड यहाँ पे जो अप्लाई करोगे कोड को, ये दिवाली कोड को क्लिक करोगे, देखो मैं करके दिखाता हूँ, और जैसे ही आपका कूपन हो जाएगा तो 7,999 2 साल के लिए कंटेन, तो आप सोच भी नहीं सकते हैं।
iPhone six, iPhone seven, iPhone X, iPhone eleven pro, iPhone UTD का कंप्लीट डीएसओ, रीगल फोर का, का फोर चैनल का कंप्लीट डीएसओ, Power IC और डीएसओ से टेस्टिंग, मतलब पावर और जितनी भी जो सप्लाई है, how to check the IC और DSO, NAND programming complete 14 pro तक बताई है मैंने इसमें। आईफोन 13, आईफोन 15 के कुछ सोल्यूशन, आईफोन 8 और DC machine boot sequence, Apple alternative IC solution, DC और आई iPhone power IC practical work, CPU RAM IC work, ये सारी चीजें जो दी हैं ये भैया क्या है आप है ना, मैंने है ना जैसा बोलते हैं ना कि एक रेस्टोरेंट होता है जिसमें वो एक महाराजा थाली बोल देता है, ये खा के दिखा दो 5 लाख दूंगा, वैसे ही कोर्स आप पूरा देख ही नहीं सकते, इतना सब कुछ है। आप अपने पूरे 2 साल में भी ये नहीं देख सकते, और जबकि मैं इसको लगातार अपडेट कर रहा हूँ, लगातार 15 से ऊपर ज्यादा कंटेंट हो गया है, तो जाके इसको एंजॉय करो। बट प्लीज वही लोग एंजॉय करना, वही लोग पढ़ना जो ऑलरेडी टेक्नीशियन है, उन लोग मत पढ़ना जो टेक्नीशियन नहीं है, जो फ्रेशर हैं वो बेसिक अटेंड करो, प्रैक्टिकल जाओ, पहले खुद सीखो, फोन ऑन खोलो, तब जाके काम करना। सो ये वीडियो कैसा लगा बताएगा जरूर। Thank you very much. ऐसे ही मैं आता रहूंगा।